नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? पार्ट एट ये लक्ष्मीकांत की किताब का नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज की यहाँ पे बात हो रही है और इसमें chapter number 59 Central Vigilance Commission के बारे में हम लोग बात करेंगे। Central Vigilance Commission, इस पूरे चैप्टर को दो भागों में कवर करूंगा, दो वीडियोस लगेंगी। पहले में हम लोग बात करेंगे establishment of the commission, composition of the commission, organisation of the commission, Central Vigilance Commission की बात हो रही है, फंक्शंस। फंक्शंस मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में पूरे हो जाएं, हो सकता है कि कुछ फंक्शंस अगले वीडियो में डिस्कस हो। और नेक्स्ट वीडियो में jurisdiction of the Central Vigilance Commission, working of CVC, vigilance units कौन कौन सी हैं मिनिस्ट्रीज में, विसल ब्लोअर्स प्रोटेक्शन एक्ट 2014 के बारे में बात करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, शुरुआत करते हैं इसकी बिना वेट किए। मेन एजेंसी हमारे देश में करप्शन को रोकने के लिए, खासकर केंद्र सरकार में करप्शन को रोकने के लिए CVC is the main agency. तो भाई इनकम टैक्स जैसे डिपार्टमेंट, आपके कस्टम्स डिपार्टमेंट, इन सब डिपार्टमेंट्स पे जो आला लेवल के ऑफिसर होते हैं वो डरते हैं एक एजेंसी से जिसका नाम है Central Vigilance Commission. अगर आप एजेंसी की बात करिए तो भाई इसको 1964 में बनाया गया, 1964 में बनाया गया by an executive resolution of central government. तो जब ये ओरिजिनली बनी थी 1964 में बाय एन एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन, उस समय पे ये एग्जीक्यूटिव बॉडी थी, ना कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी थी और ना ही स्टैट्यूटरी बॉडी थी। ओके, इस बॉडी को किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे बनाया गया? तो इस बॉडी को बनाया गया संथनम कमेटी के रिकमेंडेशंस पे। संथनम कमेटी बनी थी ऑन प्रिवेंशन ऑफ करप्शन उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ चौसठ, 1962 से 64 के टाइम पीरियड में, और इस कमेटी ने रिकमेंड किया कि भाई Central Vigilance Commission बनाया जाना चाहिए और Central Vigilance Commission बनाया गया। तो ओरिजिनली जब ये बॉडी बनी ना कॉन्स्टिट्यूशनल थी और ना ही स्टैट्यूटरी थी। ये जो संथनम कमेटी थी इसके चेयरमैन कौन थे? तो संथनम साहब थे, के संथनम साहब उसके चेयरमैन थे। इस कमेटी में चार और मेंबर्स थे और दो सीनियर ऑफिसर्स थे। इनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उन्नीस सौ बासठ में अपॉइंट किया था। उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ चौसठ तक इस कमेटी ने अपना काम किया और फाइनली बोला कि भैया Central Vigilance Commission बनाओ। Central Vigilance Commission बना दिया गया। ठीक है भाई। अब यहां पे बात यह है कि ये जो Central Vigilance Commission है इसको 2003 में स्टैट्यूटरी बॉडी बनाया गया। तो आप देखिए 1964 में जब ये बॉडी बनके तैयार हुई तो ये एग्जीक्यूटिव बॉडी थी। फाइनली इसको 2003 में एक एक्ट पास करके सरकार ने स्टैट्यूटरी बॉडी बनाया। तो भाई इसके लिए जो एक्ट पास किया गया उसका नाम था Central Vigilance Commission bill. Central Vigilance Commission bill को दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट ने पास किया, इसको प्रेसिडेंट ने अप्रूवल दिया 11 सितंबर 2003 को। 11 सितंबर 2003 को ये स्टैट्यूट बुक में इसकी एंट्री हुई, okay, as Central Vigilance Commission Act. तो ये जो Central Vigilance Commission बिल था ये सामने आया as Central Vigilance Commission Act 2003। इसके थ्रू Central Vigilance Commission एक स्टैट्यूटरी बॉडी हो गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनिशियली एग्जीक्यूटिव बॉडी थी, बाद में स्टैट्यूटरी बॉडी हुई। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल कर दीजिए।
लक्ष्मीकांत की वीडियोस कुछ डिले के बाद आ रही हैं, बट ऑलमोस्ट लक्ष्मीकांत खत्म होने के कगार पे है। तो ऑलमोस्ट आपका पूरा ही सिलेबस खत्म कराया दोस्तों। तो आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के हेल्प भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट्स को जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। फिर भाई एक विसिल ब्लोअर्स रेजोल्यूशन था। विसिल ब्लोअर रेजोल्यूशन क्या है? Public interest disclosure and protection of informers resolution, PIDPI, इसको सरकार लेके आई थी। यानी कि अगर कोई विसिल ब्लो करके, यानी सरकार के अंदर जो करप्शन हो रहा है इसको दुनिया को बताता है, पॉइंट आउट करने की कोशिश करता है, तो उसको प्रोटेक्ट किया जाता है, किया जाएगा, ये बोला रेजोल्यूशन ने। हालांकि प्रोटेक्ट कुछ नहीं किया किया गया, जिसने जिसने भी विसिल ब्लो की है बहुत सारे लोगों को मार दिया गया, डेथ्स हुई, खैर वो एक अलग ही टॉपिक है। बट मान लीजिए कि इस विसिल ब्लोअर रेजोल्यूशन के अंदर कोई अपनी कंप्लेन लेके सामने आता है, कोई बोलता है कि भाई यहां पे ऐसे ऐसे करप्शन हुआ है, तो जो भी कंप्लेन सामने आई है उसके ऊपर एक्शन लेना, उस पर इन्वेस्टिगेशन करना, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे होगी? Central Vigilance Commission पे। तो करप्शन और मिसयूज ऑफ ऑफिस के अगेंस्ट अगर कोई विसिल ब्लोअर, यानी कोई ऐसा इन्फॉर्म्ड सिटीजन जो कि उस चीज के अगेंस्ट आवाज उठाता है, तो उसकी आवाज पे करप्शन की इंक्वायरी करना किसकी जिम्मेदारी है? Central Vigilance Commission की। ठीक है भाई। और Central Vigilance Commission की एक और जिम्मेदारी है, basically it is the only designated agency to take action against complaints making motivated और वेक्सेशियस कंप्लेंट्स। कभी-कभी क्या होता है कि गवर्नमेंट सर्वेंट्स के अगेंस्ट भी जो कंप्लेंट की जाती है ना, सारी कंप्लेंट जेन्युइन नहीं होती है। कभी-कभी क्या होता है कि गवर्नमेंट कंप्लेंट सर्वेंट से कुछ लोग कहते हैं नाराज होते हैं। जैसे कि मैं अपने ही कलीग की बात बताता हूं, मैं गवर्नमेंट जॉब में था तो मेरा एक कलीग था, उस कलीग की एक जगह पे रिश्ता हुआ, ठीक है ना, लड़का लड़की आपस में बैठ के मिले और वहां पे उस लड़की को उस लड़के ने रिजेक्ट कर दिया, मतलब मेरे दोस्त ने रिजेक्ट कर दिया, उसको नहीं पसंद आई होगी या जो भी बात रही हो। उस लड़की के घर वालों को लग रहा था कि भाई शादी पक्की हो जाएगी, वो शायद इस बात पे ऑफेंड हो गए और 15-20 दिन बाद डिपार्टमेंट में एक अननोन आरटीआई आ गई कि भाई इस पर्टिकुलर फला फला पर्सन ने, ठीक है, इतना करप्शन से पैसा कमा रखा है, इसने इतनी धांधली कर रखी है। तो बेसिकली एक कंप्लेन थी। अब अगर नॉर्मली किसी डिपार्टमेंट में करप्शन की कंप्लेन जाती है किसी बड़े ऑफिसर के अगेंस्ट में, तो भाई वहां पे इंक्वायरी कौन करेगा? Central Vigilance Commission करेगा। लेकिन मान लीजिए ऐसी कोई कंप्लेन जाती है जो कि मोटिवेटेड कंप्लेंट है, जो कि वेक्सेशियस कंप्लेंट है, कहने का मतलब एक ऐसी कंप्लेंट है जो कि जेन्युइन नहीं है, ठीक है, मोटिवेटेड है, वेक्सेशियस है, तो वहां पे इंक्वायरी करने के लिए भी कौन है? Central Vigilance Commission है। Central Vigilance Commission की और खास बात की जाए तो भैया एपेक्स विजिलेंस Organization है, किसी भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के कंट्रोल के अंदर ये नहीं आता। सेंट्रल गवर्नमेंट की सारी विजिलेंस एक्टिविटी को ये डिपार्टमेंट, ये Central Vigilance Commission मॉनिटर करता है, चाहे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो, चाहे जीएसटी डिपार्टमेंट हो, चाहे कोई दूसरा डिपार्टमेंट हो, ईपीएफओ हो। सेंट्रल गवर्नमेंट के हर डिपार्टमेंट में एक विजिलेंस सेल बनाई जाती है। उस विजिलेंस सेल का काम किस तरीके से होगा, वो क्या काम कर रहे हैं, क्या इंक्वायरी कर रहे हैं, कैसे करप्शन को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, इन सब चीजों को मॉनिटर करता है Central Vigilance Commission. और समय-समय पे विजिलेंस का काम सही तरीके से होता रहे, उसको रिव्यू करना, एग्जीक्यूट करना, प्लान करना, रिफॉर्म करना सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में, ये किसका काम है? ये काम है आपका Central Vigilance Commission का। तो समय समय पे Central Vigilance Commission government department को बताता रहेगा कि भाई आपके Organization में इस तरीके की चीजें अगर आप बदल के आप ऐसा करो तो ये ये फायदे हो सकते हैं। ठीक है भाई, फिर आगे बात करते हैं composition of Central Vigilance Commission. तो Central Vigilance Commission एक मल्टी मेंबर बॉडी है, इसमें एक सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर होगा जो कि इसका चेयरपर्सन होगा, and not more than two vigilance commissioners. तो एक central vigilance commissioner who will be the chairperson and not more than two vigilance commissioners. इनको अपॉइंट कौन करता है? तो they are appointed by president by warrant under his hand and seal on the recommendation of a three member committee consisting of prime ministers as its head, union of union minister of home affairs and leader of opposition in the Lok Sabha. तो भैया एक तीन मेंबर की कमेटी बनाई जाएगी जिसके सर पे होगा prime minister, union minister of home affairs होंगे और लीडर ऑफ द अपोजिशन होगा लोकसभा में। ये तीन मेंबर की कमेटी रिकमेंडेशन देगी और उस रिकमेंडेशन के आधार पे प्रेसिडेंट सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर को अपॉइंट करेगा और विजिलेंस कमिश्नर्स को अपॉइंट करेगा। जब इनको अपॉइंट किया जाता है तो इनका टेन्योर होता है पैंसठ साल की उम्र तक के लिए और चार साल के लिए। तो चार साल तक के लिए इनका टेन्योर है, पैंसठ साल की उम्र तक ये अपनी सीट पे बैठेंगे। एक बार इन्होंने अपना एक बार का टेन्योर कर लिया, उसके बाद वो किसी भी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट की एम्प्लॉयमेंट के लिए एलिजिबल नहीं है। ठीक है भाई, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर को या किसी विजिलेंस कमिश्नर को उसकी पोस्ट से हटाना है तो कौन-कौन से सर्कमस्टांसेस में उसको उसकी पोस्ट से हटाया जा सकता है? पहला circumstance, if he is adjudged and insolvent. दूसरा circumstance, if he is been convicted of an offence which in the opinion of the central government involves a moral turpitude. तीसरा offence, if he engages during his term of office in any paid employment. चौथा, if he in the opinion of the person unfit to continue in office by reason of infirmity, if he has acquired such financial or other interest as is likely to prejudicially affect prejudicially his official functions. एक एक करके इन सबको देखते हैं। पहला, he is adjudged and insolvent, मतलब कि वो किसी फाइनेंशियल या सिविल कॉन्ट्रैक्ट में इन्वॉल्व था और उस कॉन्ट्रैक्ट के चलते वो बैंकरप्ट हो चुका है, उसको लोगों के पैसे लौटाने हैं, वो फाइनेंशियली बैंकरप्ट हो चुका है। तो अगर वो फाइनेंशियली बैंकरप्ट हो चुका है, लोगों के पैसे नहीं लौटा पा रहा, तो उसके ऊपर एक बड़ा सिविक क्राइम है, उसके चलते उसको इंसॉल्वेंसी के बेसिस पे सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर या विजिलेंस कमिश्नर की पोस्ट से हटाया जा सकता है। दूसरा, उसने उस ऐसा कोई काम किया है जिसमें एक मॉरल टर्पिट्यूड इन्वॉल्व है in the opinion of Supreme Court, यानी सुप्रीम कोर्ट को ऐसा लगता है कि सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर ने या विजिलेंस कमिश्नर ने एक ऐसा काम किया है जो कि मॉरली सही नहीं है, तो यहाँ पे मॉरल एलिमेंट को कोट करके सेंट्रल गवर्नमेंट उसको अपनी पोस्ट से हटा सकता है। तो मान लीजिए किसी विजिलेंस कमिश्नर के अगेंस्ट, किसी लड़की के अगेंस्ट बुरा व्यवहार करने के चार्जेस लगाए गए हैं, या किसी माइनॉरिटी कम्युनिटी के या फिर किसी सो कॉल्ड डिप्रेस्ड क्लास के पर्सन के अगेंस्ट कोई गलत कमेंट मारने के लिए उसको रिस्पॉन्सिबल ठहराया गया, तो मॉरल टर्पिट्यूड के बेसिस पे भी उसको हटाया जा सकता है।
फिर भैया अपने ऑफिस से काम करते वक्त ये अपने ऑफिस के बाहर के किसी पेड ड्यूटीज में अगर इन्वॉल्व है, इस बेसिस पे इसको हटाया जा सकता है। अगर ऐसा लगता है कि बाई इन्फर्मिटी ऑफ माइंड और बॉडी, या तो उसके दिमागी कमी है या उसके शरीर में कोई कमी है और उसके चलते वो अपना काम सही तरीके से ऑफिस में नहीं कर पाएगा, तो इसके बेसिस पे सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर या विजिलेंस कमिश्नर को हटाया जा सकता है। या फिर उसका कोई ऐसा फाइनेंशियल इंटरेस्ट है जिस फाइनेंशियल इंटरेस्ट के चलते जो उसका ऑफिशियल काम है उसमें कोई इंटरफेरेंस आ सकता है, ऐसे केसेस में उसको नहीं हटाया जा सकता। ठीक है भाई। और प्रेसिडेंट सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर को और विजिलेंस कमिश्नर को हटा सकता है on ground of proved misbehaviour और इनकैपेसिटी, यानी कि भाई उसने मिसबिहेवियर किया है या इनकैपेसिटी है, काम करने के काबिल नहीं है, तो ऐसे केसेस में भी प्रेसिडेंट सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर को या विजिलेंस कमिश्नर को हटा सकता है। ठीक है भाई। अगर प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी के बेसिस पे सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर या विजिलेंस कमिश्नर को हटाया जा रहा है, तो ऐसे केसेस में प्रेसिडेंट को मैटर रेफर करना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट एक प्रॉपर इंक्वायरी को कंडक्ट करेगा। इंक्वायरी के बाद अगर सुप्रीम कोर्ट ये बोलता है कि हाँ भाई ये पर्सन के ऊपर ये जो इल्जाम लगे हैं ये इल्जाम सही है, आप इनको निकाल दो, तो प्रेसिडेंट उसको निकाल, निकाला जा सकता है। ठीक है भाई, ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं। अब यहाँ पे मेन बात ये भी बताई गई है कि he is deemed to be guilty of misbehaviour if, मतलब यहाँ पे प्रेसिडेंट उसको प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी के बेसिस पे निकाल सकता है। इनकैपेसिटी तो आप ये कह लीजिए कि वो काम करने के काबिल ही नहीं है, तो ये तो बहुत ही बड़ा इल्जाम है उस पर्सन के ऊपर। बात आती है मिसबिहेवियर, मेनली मिसबिहेवियर पे अगर निकाला जाता है तो ऐसा क्या काम करेगा वो पर्टिकुलर पर्सन कि उसे मिसबिहेवियर माना जाएगा। पहला देखिए, if he is concerned और interested in any contract और agreement made by the central government. Central government ने कोई कॉन्ट्रैक्ट लिया, उस कॉन्ट्रैक्ट में फाइनेंशियली या किसी भी और प्रकार से वो पर्टिकुलर पर्सन इंटरेस्टेड है, जिससे यह पता चल रहा है कि उसका इंटरेस्ट उसके बेनिफिट के लिए, तो ऐसे केसेस में सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर या विजिलेंस कमिश्नर को हटाया जा सकता है। दूसरा ये पॉइंट ध्यान से पढ़िएगा, हालांकि ये पॉइंट पहले ही मैंने आपको एक्सप्लेन किया है दूसरे बॉडीज में। Participates in any way in the profit of such contract और एग्रीमेंट और in any benefit और emolument arising therefrom otherwise than as a member and in common with other members of an incorporated company. किसी एक इनकॉर्पोरेटेड कंपनी में मान लीजिए कोई मेंबर है, कोई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैठा है, उसकी उसको सैलरी मिलती है, तो वो एक अलग चीज है। लेकिन मान लीजिए, देखिए ऐसा होता है दोस्तों कि मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर पर्सन है, एक बड़ी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बहुत से लोग होते हैं, तो कोई एक पर्टिकुलर बड़ा पर्सन हो सकता है उसको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैठा रखा हो, तो अगर वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैठा है तो उसको कोई सैलरी मिल जाएगी। अभी ऐसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अगर सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बनाया जाता है और विजिलेंस कमिश्नर बनाया जाता है, तो वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैठा है उसके लिए उसको सैलरी मिल रही है, इस बेसिस पे उसको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा, क्योंकि अपॉइंटमेंट करते वक्त भी पता था। एक सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बनने के बाद या विजिलेंस कमिश्नर बनने के बाद भी एक पर्सन किसी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मेंबर बन सकता है सरकार की परमिशन के साथ।
ठीक है, लेकिन अगर वो किसी कंपनी में मेंबर बन जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट सरकार का उस कंपनी का या उस कंपनी में कोई एक ऐसा प्रॉफिट जो कि अदर देन ऐसा मेंबर वो उठाना चाहता है, कहने का मतलब यह है कि सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर या विजिलेंस कमिश्नर अपनी पोजीशन का गलत फायदा उठा के किसी कॉन्ट्रैक्ट में इंटरेस्ट होके कुछ अलग तरीके से पैसा कमाने या प्रॉफिट कमाने के मूड में है other than as a member. अगर वो उस कंपनी का एक इनकॉर्पोरेटेड कंपनी का एक मेंबर है या दूसरे मेंबर्स के साथ कुछ कॉमन बेनिफिट्स या पर्क्स शेयर कर रहा है जो कि लीगली करेक्ट है तो उसको नहीं रोका जाएगा, उस केस में वो डिस्क्वालीफाई नहीं होगा, क्योंकि सरकार को पहले से पता है कि वो यहाँ पे मेंबर है। अगर वो मेंबर है तो, बहुत सारे नहीं होते हैं। बट उसके अलावा किसी प्रकार के प्रॉफिट में वो किसी गलत तरीके से या अलग तरीके से इन्वॉल्व है या इंटरेस्ट दिखा रहा है इन्वॉल्व होने में, तो ऐसे केसेस में उसको हटाया जा सकता है। किसकी पोस्ट से? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर और विजिलेंस कमिश्नर की पोस्ट से। ठीक है भाई। उसके बाद बात की जाए तो salary allowances and other conditions of the service of central vigilance commissioner किसके बराबर होती है? चेयरमैन ऑफ यूपीएससी के बराबर। तो salary allowance and other conditions of service of a central vigilance commissioner is equivalent to chairman of UPSC. और एक विजिलेंस कमिश्नर की यही चीजें they are similar to a member of UPSC. और एक बार इनको अपॉइंट कर दिया गया तो इनके अपॉइंटमेंट के बाद इनकी सर्विस कंडीशंस को टू देयर डिसएडवांटेज बदला नहीं जाएगा। ठीक है भाई। अब बात करते हैं organisation of central vigilance commissioner. Central vigilance commission का अपना खुद का सेक्रेटेरिएट है, एक चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स विंग है और एक wing of commissioners for departmental inquiries है। ठीक है भाई। इसमें सेक्रेटेरिएट सबसे पहले बात करते हैं। तीन चीजें हैं जो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन काम करता है, तीन चीजें इसमें, एक सचिवालय, एक सेक्रेटेरिएट, एक चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स विंग, एक wing of commissioners for departmental inquiries. Secretariat में कौन है? तो सेक्रेटरीज हैं, ज्वाइंट सेक्रेटरीज हैं, डेप्यूटी सेक्रेटरीज हैं, अंडर सेक्रेटरीज हैं, ऑफिस स्टाफ है। ठीक है, यहाँ पे आईएएस, सीनियर आईएएस ऑफिसर्स, इनकी भी पोस्टिंग होती है, ये लोग काम करते हैं। चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स विंग क्या है? तो देखिए जो चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स ऑर्गेनाइजेशन है ये टेक्निकल विंग है सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर की। इस टेक्निकल विंग में बहुत सारे चीफ इंजीनियर्स होंगे जिनको आप चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स भी बोल सकते हो, और सपोर्ट करने वाला इंजीनियरिंग स्टाफ होगा। इस चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या है? चूंकि टेक्निकल नाम ही में है तो टेक्निकल काम है इनका। तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस, जैसे कोई इंजीनियरिंग का गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ऑयल के फील्ड में कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, एसबीआई है, तो इस तरीके के ऑर्गेनाइजेशंस में जो टेक्निकल ऑडिट होते हैं कंस्ट्रक्शन वर्क के, उनको कंडक्ट करता है ये चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स विंग। फिर कंस्ट्रक्शन वर्क से रिलेटेड अगर कोई कंप्लेन आई है तो इन्वेस्टिगेशन करना, सीबीआई की मदद करना जब सीबीआई टेक्निकल मैटर्स में इन्वेस्टिगेशन कर रही हो या फिर दिल्ली में प्रॉपर्टीज का इवैल्यूएशन कर रही हो। ओके, अब देखिए बहुत सारे प्रकार के अलग अलग तरीके के काम दिए गए हैं इस चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स विंग को। वो डिपेंड करता है कि सीवीसी के हेड मेंबर्स पे, चीफ विजिलेंस कमिश्नर पे और बाकी विजिलेंस कमिश्नर को कि वो किस हद तक काम को डिवॉल्व करना चाहते हैं, किसको, चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स विंग को। अभी के लिए आज की डेट में चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स विंग का काम बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि जब आप किसी ऐसे ऑडिट में ऑडिट कर रहे हैं, किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में ऑडिट कर रहे हैं जहां पे टेक्निकल काम इन्वॉल्व है, जैसे ऑयल एंड गैस फील्ड का काम हो गया, कंस्ट्रक्शन का काम हो गया, प्रॉपर्टी का काम हो गया, तो ऐसे केसेस में आपको एक्सपर्ट्स की जरूरत है। ठीक है भाई। फिर इस चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स का काम है एडवाइस देना, असिस्टेंस देना किसको, चीफ विजिलेंस कमिश्नर को और चीफ विजिलेंस ऑफिसर्स को उन विजिलेंस केसेस में जहां पे टेक्निकल मैटर्स आते हैं। और फाइनली बात करते हैं कमिश्नर्स फॉर डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज। ये कमिश्नर्स फॉर डिपार्टमेंटल इंक्वायरी क्या करते हैं? ये इंक्वायरी ऑफिसर्स हैं जो ओरल इंक्वायरीज कंडक्ट करते हैं। तो किसी पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट अगर किसी भी प्रकार का इल्जाम लगा है करप्शन का, तो उसके अगेंस्ट एक इंक्वायरी होगी। इंक्वायरी के समय पे उसमें सवाल जवाब पूछे जाएंगे, तो ये सवाल जवाब पूछ सकते हैं कौन? Commissioners for departmental inquiries. फिर आ जाते हैं on the functions of Central Vigilance Commission. क्या है फंक्शंस Central Vigilance Commission के? पहली बात तो इसका फंक्शन ये है कि ये इंक्वायरी करेगा, इन्वेस्टिगेशन करेगा। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट कोई एक केस Central Vigilance Commission के पास भेजती है तो उसमें इंक्वायरी करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है किसकी? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर की। ऑब्वियसली बात है, सेंट्रल गवर्नमेंट किसी एक पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट जो केस होगा उसी को भेजेगी। वो पब्लिक सर्वेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का भी सर्वेंट हो सकता है या सेंट्रल गवर्नमेंट से एफिलिएटेड किसी अथॉरिटी का भी सर्वेंट हो सकता है। सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड अथॉरिटी कौन सी होगी? तो आपको पता है कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर अगर कोई कॉर्पोरेशन काम कर रहा है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ओन्ड है, कोई भी सोसाइटी, कोई भी लोकल अथॉरिटी जिसके ऊपर या तो सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रोल है या सेंट्रल गवर्नमेंट उसको ओन करती है, तो वो ऑर्गेनाइजेशंस जो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा बनाई गई हैं, जिसके ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रोल है, उनके किसी भी अथॉरिटी के किसी भी ऑफिशियल के अगेंस्ट अगर किसी भी प्रकार का कोई करप्शन का केस जाता है, इंक्वायरी कौन करेगा? Central Vigilance Commission. किसके हिसाब से? Under the Prevention of Corruption Act 1988। तो भैया इंक्वायरी होगी इस बेसिस पे कि इस पर्टिकुलर पब्लिक सर्वेंट ने प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 को वायलेट किया। फिर दूसरा क्या बोला जा रहा है? To inquire or cause an inquiry or investigation to be conducted into any complaint against any official belonging to the below mentioned category of officials. देखिए भाई, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 के अंदर अगर आप ऑल इंडिया सर्विसेज को बिलोंग करते हो, कौन कौन सी ऑल इंडिया सर्विसेज इंडिया में? Indian Administrative Services, Indian Police Services, Indian Forest Services. IAS और आईपीएस तो दो ऐसी सर्विसेज हैं जिनके लिए आप अपना खून जला रहे हो। जो थोड़ा टेक्निकल फील्ड को बिलोंग करते हैं, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल जिनकी स्ट्रांग होगी, वो इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज का भी पेपर देते होंगे। तो ये ऑल इंडिया सर्विसेज में अगर आप काम करते हो और अगर आपके अगेंस्ट एक इल्जाम लगा है कि आपने ऑफेंस किया है under Prevention of Corruption Act 1988, तो भाई आपके खिलाफ भी इंक्वायरी शुरू की जा सकती है सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के द्वारा।
ठीक है भाई, सेंट्रल गवर्नमेंट की वो अथॉरिटीज जिनको सेंट्रल गवर्नमेंट ने डेजिग्नेट कर रखा है कि इनके खिलाफ अगर इंक्वायरी होगी तो भाई Central Vigilance Commission करेगा तो वो करेगा। एक बात मैं आपको बता दूं, जो छोटे लेवल पे पोस्ट होती है ना, ये जो इंक्वायरी होती है वो हाई लेवल पे होती है। तो कल की डेट में आप यूपीएससी का एग्जाम देते हो और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में आप असिस्टेंट कमिश्नर लग जाते हो, चार साल आपने काम किया, आप डेप्यूटी कमिश्नर बन गए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में और काम कर रहे हो, आपके ऊपर करप्शन का फ्रॉड का चार्जेस लगा तो मोस्ट प्रॉब्ली आपके खिलाफ इंक्वायरी कौन करेगा? Central Vigilance Commission ही आपके खिलाफ इंक्वायरी करेगा। हालांकि बहुत हाई लेवल के ऑफिसर्स के अगेंस्ट ही कमीशन इंक्वायरी करता है, तो ज्वाइंट कमिश्नर या एडिशनल कमिश्नर आप बन गए तो आपके खिलाफ इंक्वायरी होगी। लेकिन मान लीजिए आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में एक इंस्पेक्टर हो या इनकम टैक्स ऑफिसर हो, इंस्पेक्टर बन जाते हो अगर आप, तो पांच छह साल बाद आपका इनकम टैक्स ऑफिसर में प्रमोशन होता है। तो इन लेवल्स पे Central Vigilance Commission सीधे सीधे नहीं आता है। इन लेवल्स पे जो इंटरनल डिपार्टमेंट का जो इंक्वायरी है या जो सीबीआई ने केस बताया उनकी इंक्वायरी है वही चलती है, या डीआरआई आ गए तो उनकी इंक्वायरी चल रही है। समझ गया बात को? तो भाई ऑल इंडिया सर्विसेज के ऑफिसर्स पे या सेंट्रल गवर्नमेंट के ग्रुप पे ऑफिसर्स, तो अगर आपने आईईएस इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्जाम क्वालिफाई किया, रेलवेज में लग गए, तो भाई आपकी इंक्वायरी भी Central Vigilance Commission नहीं करेगा। या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जो जो भी अथॉरिटीज हैं, जिन जिन के लिए भी ये बोल दिया गया कि हाँ भाई इन अथॉरिटीज के अगेंस्ट अगर करप्शन चार्जेस चालू हुए तो इंक्वायरी करेगा सीवीसी, तो वहां पे इंक्वायरी करेगा सीवीसी। ठीक है भाई। उसके बाद अगर बात करें तो दिल्ली स्पेशल पुलिस Establishment, ठीक है, दिल्ली स्पेशल पुलिस Establishment एक्ट के साथ के थ्रू ही आप कह सकते हो सीबीआई को भी मॉनिटर किया जाता है। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के बारे में आगे बात करेंगे। तो भाई दिल्ली स्पेशल पुलिस Establishment जब काम करता है और ऑफेंसेस का इन्वेस्टिगेशन करता है, तो मान लीजिए प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के अंदर सीबीआई या दिल्ली स्पेशल पुलिस Establishment किसी भी प्रकार की इंक्वायरी कर रही है तो उसके ऊपर सुपरिटेंडेंस करना, ये देखना कि वो इंक्वायरी सही तरीके से चल रही है या नहीं चल रही है। प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के अंदर अगर कोई inquiry Delhi special police establishment या सीबीआई चला रही है तो उसको ये डायरेक्शन देना कि भाई अगर आप इंक्वायरी इस प्रकार से करते हो तो आपको ये ये रिजल्ट्स निकल सकते हैं, ये काम है Central Vigilance Commission का। पर दिल्ली स्पेशल पुलिस Establishment और सीबीआई किसी ऑफेंसेस के अगेंस्ट अगर इंक्वायरी कर रहे हैं तो उस इंक्वायरी के दौरान उन्होंने कितनी अच्छी इंक्वायरी की, क्या उन्होंने सही तरीके से ऑफेंसेस को पड़ताल की, जांच पड़ताल की, प्रॉपर आप कह सकते हो कि सबूत ढूंढे, तो इन सब चीजों की प्रोग्रेस को भी रिव्यू कर सकता है कौन? आपका Central Vigilance Commission. एक ही शर्त है तीनों केसेस में कि भैया जो ऑफेंस है that is chargeable under prevention of corruption act 1988। फिर भाई सेंट्रल गवर्नमेंट को और सेंट्रल गवर्नमेंट की अथॉरिटीज को समय समय पे अपनी एडवाइस देना कि भाई करप्शन को रोकने के लिए डिपार्टमेंट में ये किया जा सकता है, करप्शन को रोकने के लिए डिपार्टमेंट में वो किया जा सकता है। सेंट्रल गवर्नमेंट और उसकी अथॉरिटीज और मिनिस्ट्रीज में करप्शन ना हो इसके लिए समय समय पे सुपरिटेंडेंस करना, अपनी राय देना, ये सब काम है आपके Central Vigilance Commission के। और एक और खास बात, to undertake और cause an inquiry into complaints received under public interest disclosure and production of informers resolution.
यहाँ पे मैंने आपको बताया ना शुरुआत में कि विसल ब्लोअर रेजोल्यूशन के अंदर मान लीजिए अगर किसी ने अपनी कंप्लेंट दायर की किसी एक करप्ट पब्लिक सर्विस सर्विस के अगेंस्ट, तो वो करप्ट पब्लिक सर्विस सर्वेंट के अगेंस्ट जो इंक्वायरी शुरू होगी, इसको देखना काम किसका है? Central Vigilance Commission का। ठीक है भाई, यहाँ पे मैं Central Vigilance Commission खत्म कर रहा हूँ, ये वीडियो खत्म कर रहा हूँ। इसके बाद जो बच्चे कुछ फंक्शन है Central Vigilance Commission के वो आपके साथ डिस्कस करूंगा। फिर बात करेंगे jurisdiction of Central Vigilance Commission, working of Central Vigilance Commission, कौन कौन सी विजिलेंस यूनिट्स काम करती है मिनिस्ट्रीज में, विसिल ब्लोअर प्रोटेक्शन एक्ट 2014 क्या है। Thank you for watching friends, have a great day.